तो हेलो दोस्तों कैसे आप सब लोग आई होप सब धी के होंगे तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको Android समार्ट फोन की एक ऐसी सेटिंग के बारी में बताने वाला हूँ जिस सेटिंग को आपको ओफ कर देना है क्योंकि अगर आपने इस सेटिंग को ओफ नहीं किया तो कोई भी बंदा आपकी location को पता कर सकता है और किसी भी time पर जो आपका personal data है उसको चुझा सकता है तो इसलिए आपको बिल्कुल alert हो जाना है और जो सेटिंग मैं आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ उसको आपको ओफ कर देना है ताकि आपका जो personal data है वो ब आपको इस वीडियो के end तक बने रहना है वीडियो की तरफ चलने से पहले आपसे मेरी एक छोटी सी request है इस वीडियो को like करना है चैनल पर नए है चैनल को subscribe करना है और साथी bell icon को दबाना है ताकि आने वाली हर एक वीडियो का notification आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो क को देखर उस ट्रीक का यूज अपने स्मार्टफोन में कर सकें तो बिना टाइम वेस्ट कर लेते हैं वीडियो को स्थार्ट तो मैं आ गया हूं दोस्तों अपनी mobile स्क्रीन के उपर तो सबसे पहले आपको WhatsApp open कर लेना है WhatsApp open करने के बाद थरी डोट के उपर कलिक करना है और श इंटरफेस आजाएगा तो आपको यहां से इसे थोड़ा नीचे स्क्रोल डाउन करना है और यहां से आपको एक option मिलेगा live location तो आपको इसके उपर कलिक कर देना है जैसे ही आप कलिक करेंगे अगर आपके सामने कुछ इस परकार का इंटरफेस आपको यहां पर देखने को मिलता है तो आपको बिल्कुल निश्चित हो जाना है क्योंकि जो आपकी live location है वो location किसी के साथ भी आपने share नहीं किया है अगर आपने किसी के साथ यहां पर कोई location share किया होगा तो आपको यहां पर delete का एक option देखने को मिलेगा तो आपको वाँ से delete कर देना है अगर आपने यहां से किसी के पास भी अपनी location share की है तो वो बंदा आपकी जो live location है वो किसी भी time पर देख सकता है तो इसलिए आपको इस setting के अंदर जाकर इसे delete कर देना है अब चलते हैं दोस्तो second trick की तरफ तो second trick के लिए आपको यहां से location के उपर click करना है और hold कर देना है लोकेशन को own कर देना है तो दोस्तों यह थे आज के हमारी वीडियो वीडियो कैसे लगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share और channel को subscribe करें और साथी comment section में आते वे एक प्यारा सा comment करें तो मिलते हैं दोस्तों next video में तब तक के लिए जय हिंद, जय भार